उत्तराखंड के अल्मोड़ा जिले के लमगड़ा थाने से लगभग 30 किलोमीटर दूर भागादेवली गांव में दो बेटियों और एक बेटे ने रिश्तों को शर्मसार किया है। यहां पर दो बेटियों और एक बेटे और बड़ी बेटी के प्रेमी ने मिलकर आईटीबीपी से रिटायर्ड पिता की निर्मम हत्या कर डाली। इस दौरान ग्रामीणों ने भाग रहे चारों आरोपियों को पकड़कर कमरे में बंद कर दिया, जिसके बाद पुलिस के हवाले कर दिया है। दरअसल आपको बता दें, ये पूरा मामला कुछ यूं है। आईटीबीपी से सेवानिवृत्त पिता की हत्या करने के लिए बड़ी बेटी ने अपने प्रेमी को दिल्ली से अल्मोड़ा बुलाया था। अल्मोड़ा जिले के भागादेवली गांव में सुंदरलाल 60 वर्ष कुछ महीने पहले ही सेवानिवृत्त होकर वहां पहुंचे थे। रिटायरमेंट के बाद सुंदरलाल अपने गांव में ही रह रहे थे। वहीं उनके बच्चे, बड़ी बेटी डिम्पल, बेटा ऋतिक और छोटी नाबालिग बेटी देहरादून में पिता के सरकारी आवास में ही रहते थे। 28 दिसंबर को दोनों बेटियां, बेटा और बड़ी बेटी का प्रेमी हर्षवर्धन गांव पहुंचे। बताया जा रहा है कि शाम को इन चारों ने पहले अपने पिता के भाई, जो कि इनका चाचा लगता था, उनके परिवार को मारपीट कर घर से भगा दिया। कुछ देर बाद उनके घर से जब चिल्लाने की आवाजें आने लगी तो उनका चाचा मौके पर पहुंचा तो देखा कि उनका भाई मौके पर पड़ा हुआ है, जिसके बाद चाचा ने सभी को इकट्ठा किया और इस दौरान लोग कमरे का दरवाजा तोड़कर अंदर पहुंचे तो सुंदरलाल का शव पड़ा था। अचानक से ग्रामीणों को आता देखकर आरोपियों ने वहां से भागने का प्रयास किया। गांव वालों ने उन्हें पकड़कर कमरे में बंद कर दिया और पुलिस को सूचना दी। बच्चों द्वारा पिता की हत्या करने की सूचना मिलते ही पुलिस तत्काल मौके पर पहुंची और चारों आरोपियों को गिरफ्तार किया गया। लमगड़ा थाना अध्यक्ष दिनेश नाथ महंत का कहना है, भागादेवली गांव में सेवानिवृत्त आईटीबीपी जवान की हत्या हुई है। हत्या के आरोप में मृतक की दो बेटियां, एक बेटे और एक बड़ी बेटी के प्रेमी को गिरफ्तार किया गया है। इन चारों के खिलाफ मृतक के भाई की तहरीर पर हत्या का मुकदमा दर्ज हुआ है। पुलिस ने हत्याकांड में शामिल नाबालिग छोटी बेटी को बाल संप्रेक्षण गृह और अन्य तीनों को जेल भेज दिया है। बताया जा रहा है, खर्चों को लेकर इन लोगों के बीच में कुछ विवाद था। पिता इनको खर्च नहीं देता था। इसके चलते बच्चों ने अपने पिता को मौत के घाट उतार दिया। पूछताछ में आरोपियों ने बताया, इन चारों ने सुंदरलाल के हाथ पैर बांधकर लाठी और दराती से वार कर हत्या की है। बच्चों का आरोप है कि उनके पिता गांव में आकर चाचा के परिवार के साथ रह रहे थे। वो लोग देहरादून में पढ़ाई करते हैं, लेकिन उनके पिता पढ़ाई और रहने खाने के लिए उन्हें पैसे नहीं दे रहे थे। इन पर चारों ने योजना बनाकर पिता की हत्या कर डाली। उत्तराखंड की हर छोटी बड़ी खबर पर नजर डालने के लिए फेसबुक पेज पर द Public Matter को फॉलो करें और यूट्यूब पर चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर करें। इसी तरह देखते रहिए द Public Matter. नमस्कार।
उत्तराखंड के अल्मोड़ा जिले के लमगड़ा थाने से लगभग 30 किलोमीटर दूर भागादेवली गांव में दो बेटियों और एक बेटे ने रिश्तों को शर्मसार किया है। यहां पर दो बेटियों और एक बेटे और बड़ी बेटी के प्रेमी ने मिलकर आईटीबीपी से रिटायर्ड पिता की निर्मम हत्या कर डाली। इस दौरान ग्रामीणों ने भाग रहे चारों आरोपियों को पकड़कर कमरे में बंद कर दिया, जिसके बाद पुलिस के हवाले कर दिया है। दरअसल आपको बता दें, ये पूरा मामला कुछ यूं है। आईटीबीपी से सेवानिवृत्त पिता की हत्या करने के लिए बड़ी बेटी ने अपने प्रेमी को दिल्ली से अल्मोड़ा बुलाया था। अल्मोड़ा जिले के भागादेवली गांव में सुंदरलाल 60 वर्ष कुछ महीने पहले ही सेवानिवृत्त होकर वहां पहुंचे थे। रिटायरमेंट के बाद सुंदरलाल अपने गांव में ही रह रहे थे। वहीं उनके बच्चे, बड़ी बेटी डिम्पल, बेटा ऋतिक और छोटी नाबालिग बेटी देहरादून में पिता के सरकारी आवास में ही रहते थे। 28 दिसंबर को दोनों बेटियां, बेटा और बड़ी बेटी का प्रेमी हर्षवर्धन गांव पहुंचे। बताया जा रहा है कि शाम को इन चारों ने पहले अपने पिता के भाई, जो कि इनका चाचा लगता था, उनके परिवार को मारपीट कर घर से भगा दिया। कुछ देर बाद उनके घर से जब चिल्लाने की आवाजें आने लगी तो उनका चाचा मौके पर पहुंचा तो देखा कि उनका भाई मौके पर पड़ा हुआ है, जिसके बाद चाचा ने सभी को इकट्ठा किया और इस दौरान लोग कमरे का दरवाजा तोड़कर अंदर पहुंचे तो सुंदरलाल का शव पड़ा था। अचानक से ग्रामीणों को आता देखकर आरोपियों ने वहां से भागने का प्रयास किया। गांव वालों ने उन्हें पकड़कर कमरे में बंद कर दिया और पुलिस को सूचना दी। बच्चों द्वारा पिता की हत्या करने की सूचना मिलते ही पुलिस तत्काल मौके पर पहुंची और चारों आरोपियों को गिरफ्तार किया गया। लमगड़ा थाना अध्यक्ष दिनेश नाथ महंत का कहना है, भागादेवली गांव में सेवानिवृत्त आईटीबीपी जवान की हत्या हुई है। हत्या के आरोप में मृतक की दो बेटियां, एक बेटे और एक बड़ी बेटी के प्रेमी को गिरफ्तार किया गया है। इन चारों के खिलाफ मृतक के भाई की तहरीर पर हत्या का मुकदमा दर्ज हुआ है। पुलिस ने हत्याकांड में शामिल नाबालिग छोटी बेटी को बाल संप्रेक्षण गृह और अन्य तीनों को जेल भेज दिया है। बताया जा रहा है, खर्चों को लेकर इन लोगों के बीच में कुछ विवाद था। पिता इनको खर्च नहीं देता था। इसके चलते बच्चों ने अपने पिता को मौत के घाट उतार दिया। पूछताछ में आरोपियों ने बताया, इन चारों ने सुंदरलाल के हाथ पैर बांधकर लाठी और दराती से वार कर हत्या की है। बच्चों का आरोप है कि उनके पिता गांव में आकर चाचा के परिवार के साथ रह रहे थे। वो लोग देहरादून में पढ़ाई करते हैं, लेकिन उनके पिता पढ़ाई और रहने खाने के लिए उन्हें पैसे नहीं दे रहे थे। इन पर चारों ने योजना बनाकर पिता की हत्या कर डाली।
उत्तराखंड की हर छोटी बड़ी खबर पर नजर डालने के लिए फेसबुक पेज पर द Public Matter को फॉलो करें और यूट्यूब पर चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर करें। इसी तरह देखते रहिए द Public Matter. नमस्कार।